Umar Experiment.
So hello friends, welcome back to new video. तो आज इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं एक गीज़र, जो कि आपने थंबनेल में देख लिया होगा। तो यहाँ पर देख सकते हो, इसे बनाने के लिए एक वाटर हीटर लिया है। तो देख सकते हो यहाँ पर जो है मैंने छोटा लिया है। तो ये जो है पचास रुपये का आपको इजीली मिल जाएगा जहाँ पर हीटर मिलते हैं। तो इसे जो है हम एक डिब्बे में लगाने वाले हैं। तो सबसे पहले इसे जो है खोल लेते हैं ताकि लगाने में कोई दिक्कत ना हो। तो यहाँ पर देख सकते हो इसे जो है हमने काफ़ी अच्छे तरीके से खोल लिया है और देख सकते हो खुलने के बाद ये देख सकते हो कैसे इसका लुक आता है। तो बस सिंपल है, इसमें यही है। तो अब जो हमें एक डिब्बा लेना है तो डिब्बा मैं आपको दिखा देता हूँ। तो भाई साहब यहाँ पर देख सकते हो ये रहा हमारा नैरो लक का डिब्बा। तो यहाँ पर देख सकते हो ये लिख रहा है नैरो लक। तो हमने जो है ये लिया है काफ़ी छोटा, मतलब पाँच लीटर का ये है। तो ये जो है इसमें गीज़र जो है छोटा है, तो छोटा ही डिब्बा ले लेना है। तो हमें क्या करना है, इस गीज़र को लगाने के लिए यहाँ पर देख सकते हो एक वाटर हीटर को लगाने के लिए हमें यहाँ पर एक होल करना होगा ताकि ये आसानी से लग जाए। और यहाँ पर एक डिब्बे में होल करना होगा जिसमें हमें एक ये लगानी है टोटी, जिसे टोटी भी बोलते हैं। तो ये आरओ की जो है टंकी है जो कि आपको पचास से साठ रुपए के बीच में आसानी से मिल जाएगी। तो चलिए फटाफट से जो है इसके बीच में हम होल कर लेंगे। तो हम जो है होल किसी ड्रिल मशीन से नहीं करने वाले हैं, तो आयरन को गर्म करके कर लेंगे। तो इसी साइज़ का कर लेंगे। यहाँ पर देख सकते हो मैंने रू हीटर का जो ऊपर का कवर उतार लिया है ताकि मैं अंदाज़ा लगा सकूँ कि कितना मैं जो है इसमें होल करने वाला हूँ। तो देख सकते हो आयरन की मदद से काफ़ी अच्छी तरीके से जो है इसमें होल हो जाता है। तो यहाँ पर देख सकते हो हमने जो होल है काफ़ी परफेक्ट तरीके से कर लिया है। अब जो है इसकी हीटर की बॉडी है मैं इसके अंदर लगा कर देख लेता हूँ। यहाँ पर देख सकते हो कितनी टाइट ये आ रही है, मतलब कि जो हमारा वाटर हीटर है वो काफ़ी बिल्कुल भी हिलेगा डुलेगा नहीं। तो अब क्या करना है, देख सकते हो काफ़ी मतलब कि बहुत ही दिक्कत के साथ निकल रहा है। तो अब इतना ही ज़्यादा बड़ा ना करना, वरना जो है हमारा जो वाटर हीटर है वो उसके अंदर गिर भी सकता है। अब जो है इसके साइड में जो हमारी जली हुई प्लास्टिक है इसे जो है कटर की मदद से कट कर लेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी सारी मतलब कि जब आप जो आयरन होता है उससे होल करोगे तो ये जो है प्लास्टिक जलकर साइड में जम जाती है। वाटर हीटर का जो प्लग है इसे जो है हम ढक्कन के अंदर कुछ इस तरीके से जो है निकाल लेंगे, जो कि अच्छे तरीके से निकाल लेना है। तो देख सकते हो यहाँ पर जो है मैंने इसका प्लग जो है निकाल लिया है ढक्कन के अंदर। तो ये रहा हमारा वाटर हीटर और इसकी जो बॉडी है हम जो है इसकी बॉडी लगा देंगे। तो यहाँ पर देख सकते हो ये रही इसकी बॉडी, जो अच्छी तरीके से जो है इसमें पेच कस लेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हो वाटर हीटर जो है हमें ढक्कन के अंदर से ये देख सकते हो मैंने जो है इसकी बॉडी निकाल ली है। तो काफ़ी मतलब कि फिक्स आ रहा है। तो अब जो है इसे चिपकाने के लिए ग्लूगन भी लगा सकते हो, जो कि पिघलने वाली नहीं है क्योंकि ये ऊपर ही ऊपर लगेगा। तो मैं जो यहाँ पर देख सकता हूँ फेविक्विक जो है चिपका रहा हूँ तो ये काफ़ी मजबूत हो जाएगा, तो ये जो है बिल्कुल भी हिलेगा डुलेगा नहीं। तो फिर इसके बाद हमें क्या करना है, जो इसमें जो टोटी है, इसमें टोटी का जो हमें होल करना है और फिर जो है टोटी लगा लेनी है जो टंकी रहती है। तो यहाँ पर देख सकते हो हम जो है यहाँ पर इसे टोटी को लगाने वाले हैं और यहाँ पर आयरन की मदद से छेद कर लेंगे। तो ज़्यादा नीचे नहीं करना ही ना ऊपर, आप अच्छी तरीके से आप कर सकते हो जहाँ पर आपको बेटर लगे। यहाँ पर देख सकते हो जो है मैं इसमें कर रहा हूँ। ये देख सकते हो मैंने बिल्कुल अच्छे तरीके से जो है गोल होल कर लिया है। अब जो यहाँ पर ये हमारी टंकी है तो इसे जो है खोल लेंगे। तो देख सकते हो इसमें जो है एक पेच के स्क्रू टाइप का मिलता है और ये रबड़ मिलती है ताकि जो हमारा पानी है वो इसमें लीकेज ना हो। तो यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी मतलब टाइट आ रही है, तो मतलब कि हमारा जो ये पानी है वो लीक नहीं होगा। यहाँ पर देख सकते हो कि ये काफ़ी अच्छे तरीके से हो चुका है। और काम करते के साथ साथ चाय पीने का मज़ा लीजिए, ठंड हो रही है। तो अब यहाँ पर देख सकते हो मैंने चाय जो है पी ली है, डन। और अब यहाँ पर जो है अपना काम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देख सकते हो मैं इसके जो स्क्रू रहते हैं वार्सल टाइप के मतलब रबड़ के, इसे जो है कस लेंगे। और जो हमारा जो है room heater सॉरी जो हमारा जो है वाटर हीटर है वो काफ़ी बनकर रेडी हो जाएगा। काफ़ी मतलब कि बहुत ही बेटर मतलब वर्क करने वाला है। तो इसकी टेस्टिंग में मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो चलिए जो है अब इसकी टेस्टिंग कर लेते हैं। अब तो है लगभग हमारा जो वाटर हीटर है वो बनकर रेडी हो चुका है। तो भाइयों ये देख सकते हो हमारा ये रहा गीज़र, जो कि काफ़ी अच्छा लुक भी आ रहा है। अगर आप मतलब कि डिब्बे के ऊपर बात है, जितना खूबसूरत आप डिब्बा लोगे उतना ही मतलब कि खूबसूरती इसकी बढ़ जाएगी। तो यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी मतलब मस्त लग रहा है। तो अब जो है इसकी टेस्टिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो मैंने जो अपना गीज़र है उसे ले लिया है और अब जो है इसका ढक्कन ऊपर का हटा देंगे। अब जो है इसके अंदर जो है पानी भर लेंगे। बिल्कुल सिंपल सा तरीका है, देख सकते हो यार पानी भी जो है साइड में गिर गया। तो देख सकते हो टंकी बिल्कुल भी नहीं चू रही है, बिल्कुल भी लीकेज जो है नहीं हो रही है। जो पानी है ये जब कहीं गिरा हुआ है। तो देख सकते हो मैंने जो है इसमें फुल पानी भर लिया है। बस पाँच मिनट लगेंगे जो कि हमारा जो है उसे बिल्कुल गर्म कर देगा पानी को। तो ये पानी जो है इसका ही यहीं पे ही गिर चुका है। तो टंकी बिल्कुल भी लीकेज नहीं हो रही है। तो अब जो है इसका ऊपर का ढक्कन जो है इसे लगाते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो बिल्कुल जो है पानी में डूब जाएगा ऊपर की जो बॉडी है वो नहीं डूबेगी। अब जो है इसका प्लग हम लगा देते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो मैंने जो इसका प्लग है वो डायरेक्ट बिजली में लगा दिया है। बस पाँच मिनट का इसमें वेट करना है और जब देखिए मैं आपको दिखाता हूँ पानी कितना तेज़ गर्म हो जाता है। तो अब जो है इसे खोल लेते हैं बिल्कुल सेफ्टी के साथ प्लग हटा के। देख सकते हो ऊपर का मैं ढक्कन इसे हटा रहा हूँ। तो इसमें से जो है देख सकते हो आपको भाप इसमें से दिख रही होंगी क्योंकि कैमरे में पूरी परफेक्ट तरीके से नहीं दिखती। यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा हॉट ये हो चुका है। तो मेरे पास जो है मीटर नहीं है जो पानी का टेम्परेचर दिखाता है। तो अब देख सकते हो मैं जो है इसे गिलास में ले रहा हूँ। यहाँ पर देख सकते हो बस सिंपल तरीके से क्या करना है, गिलास में पानी निकाल लेना है। तो देख सकते हो काफ़ी मस्त जो है टंकी वर्क कर रही है। तो यहाँ पर देख सकते हो आप यहाँ पर स्मोक देख सकते हो पानी में से निकलता हुआ। तो वीडियो पसंद आई है तो यार वीडियो कर दो लाइक। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।